नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 24 जनवरी बुधवार दोपहर सवा एक बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। इस न्यूज बुलेटिन के प्रायोजक हैं विनी विनी के कैंडमोर। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। हाईकोर्ट ने कहा, उप मुख्यमंत्री की शपथ असंवैधानिक नहीं, बिना स्टडी किए याचिका पेश की। आरपीएससी ने फिर पकड़ा फर्जीवाड़ा। मोदी और फ्रांस के राष्ट्रपति हवा महल पर बैठकर चाय पिएंगे। राजस्थान हाउसिंग बोर्ड ने 26 फीसदी तक बढ़ाई रेट। शीतलहर की चपेट में छह राज्य, कोहरे के चलते फ्लाइट्स और ट्रेनें हुई लेट। और अब खबरें विस्तार से सुनिए। राजस्थान हाईकोर्ट की जयपुर खंडपीठ ने उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी और उप मुख्यमंत्री प्रेमचंद बैरवा की शपथ को असंवैधानिक बताते हुए उनकी नियुक्ति को रद्द करने वाली जनहित याचिका को तर्कहीन मानते हुए खारिज कर दिया है। कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश एम एम श्रीवास्तव की खंडपीठ ने मंगलवार को सुनवाई के बाद याचिका को खारिज करते हुए याचिकाकर्ता पर पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना लगाया। कोर्ट ने कहा कि आजकल जनहित याचिकाओं का बहुत दुरुपयोग हो रहा है। यह मामला भी इसी श्रेणी में आता है। याचिकाकर्ता प्रैक्टिसिंग एडवोकेट भी है, लेकिन उन्होंने फिर भी बिना स्टडी किए इस तरह की याचिका कोर्ट में पेश की। आरपीएससी की वरिष्ठ अध्यापक परीक्षा 2022 में भी फर्जीवाड़ा सामने आया है। पांच कैंडिडेट्स ने अपने एडमिट कार्ड की फोटो में छेड़छाड़ की। जांच के बाद पांचों कैंडिडेट्स को बुलाया गया, लेकिन केवल एक अभ्यर्थी ही आयोग में उपस्थित हुआ। सभी के खिलाफ मामला दर्ज करवाया गया है। एक अभ्यर्थी को पुलिस ने गिरफ्तार भी कर लिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 25 तारीख को फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रो के साथ दोपहर दो बजे जयपुर आ रहे हैं। सांगानेरी गेट पर नरेंद्र मोदी और फ्रांस के राष्ट्रपति ओपन गाड़ी में बैठकर आम जन के अभिवादन को स्वीकार करते हुए हवा महल तक जाएंगे। हवा महल पर मोदी और फ्रांस के राष्ट्रपति फोटोशूट करेंगे। इसके बाद मोदी सिटी पैलेस जाएंगे और डिप्टी सीएम के साथ सिटी पैलेस देखेंगे। करीब 40 मिनट सिटी पैलेस रुकने के बाद मोदी सुभाष चौक जाएंगे। यहां सर्किल पर लगी सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति पर माल्यार्पण करेंगे। करीब दो घंटे तक आमेर महल में रुकेंगे और इस दौरान मोदी और मैक्रो ही आमेर महल में मौजूद रहेंगे। राजस्थान हाउसिंग बोर्ड ने अपनी जमीनों की कीमतें बढ़ा दी है। जयपुर, जोधपुर समेत 15 से ज्यादा जिलों में 170 से ज्यादा आवासीय योजना में कीमतें 8.50 से लेकर 26 फीसदी तक बढ़ाई गई है। जयपुर के जगतपुरा में स्थित इंदिरा गांधी आवासीय योजना में अब कीमत सत्रह हजार आठ सौ पिछहत्तर रुपए प्रति वर्ग किलोमीटर कर दी है, यानी 100 वर्ग मीटर की जमीन करीब सत्रह लाख सत्यासी हजार पांच सौ रुपए की होगी और यहां कीमतों में तेईस फीसदी से ज्यादा बढ़ाई की गई है। इस निर्णय के बाद अब निर्माणाधीन मकानों की कीमतों में भी बढ़ोतरी हो जाएगी। हाउसिंग बोर्ड से जारी नई रेट लिस्ट में सबसे ज्यादा 26 फीसदी दरें हनुमानगढ़ योजना की बढ़ाई हैं। हनुमानगढ़ योजना की आवासीय आरक्षित दर छह हजार तीन सौ पिचपन रुपए प्रति वर्ग मीटर थी, जो बढ़कर अब आठ हजार पंद्रह रुपए प्रति वर्ग मीटर हो गई है।
उत्तर भारत के राज्यों में कड़ाके की ठंड कम नहीं हो रही है। सर्द हवाओं के कारण ठिठुरन लगातार बनी हुई है। मौसम विभाग ने राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में आज कोल्ड वेव का अलर्ट जारी किया है। इसका मतलब है कि इन राज्यों में बर्फ की परत देखने को मिल सकती है। यूपी के मेरठ में तापमान 1.5 डिग्री रिकॉर्ड किया गया और वहां चेतावनी भी जारी की गई है। पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, दिल्ली, राजस्थान शीतलहर की चपेट में हैं। लोकसभा चुनाव 2024 से पहले बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर एक बार फिर से प्रदेश की सियासत में प्रासंगिक हो गए हैं। सभी पार्टियां उन्हें अपना बताने की कोशिश में जुट गई हैं। आलम यह है कि कर्पूरी ठाकुर की सोवीं जयंती पर सत्ताधारी जेडीयू और आरजेडी दोनों अलग अलग कार्यक्रम आयोजित कर रही हैं। और इधर बिहार के पूर्व सीएम कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न देने का ऐलान करने के बाद बुधवार को पीएम नरेंद्र मोदी ने कर्पूरी ठाकुर के बड़े बेटे और जदयू राज्यसभा सांसद रामनाथ ठाकुर को फोन पर बधाई दी है। एनसीपी के चीफ शरद पवार के भतीजे रोहित पवार आज ईडी के सामने पेश होंगे। उनके ईडी दफ्तर पहुंचने से पहले पार्टी के कार्यकर्ताओं ने ऑफिस को घेरकर नारेबाजी की। रोहित को Maharashtra state cooperative bank case में धोखाधड़ी को लेकर आज पूछताछ के लिए बुलाया गया है। उन्होंने मंगलवार को कहा था कि मैं अधिकारियों के साथ पूरा सहयोग करूंगा, लेकिन बदले की राजनीति को देखते हुए जांच एजेंसियों पर बहुत दबाव है। राजस्थान में करीब 24 लाख स्टूडेंट्स पांचवीं और आठवीं बोर्ड का एग्जाम देते हैं। हर साल शिक्षा विभाग को लास्ट डेट में बढ़ोतरी करनी पड़ती है। इस बार भी ऐसा ही प्रतीत हो रहा है। ऐसे में सभी विभाग ने सभी जिला शिक्षा अधिकारियों को इस संबंध में नोटिस जारी करके फॉर्म भरवाने के निर्देश दिए हैं। आठवीं बोर्ड में इस बार बारह लाख तिरासी हजार स्टूडेंट्स हैं, लेकिन ऑनलाइन फॉर्म महज एक लाख चौपन हजार के ही भरे गए हैं। और इसी तरह पांचवीं बोर्ड में चौदह लाख उन्यासी हजार स्टूडेंट हैं। इनमें से महज एक लाख तेईस हजार तीन सौ चौदह ने ही फॉर्म्स भरे हैं। महज पांच हजार तीन सौ बाईस स्टूडेंट्स के फॉर्म लॉक हो सके हैं। भुवनेश्वर में हेल्थ केयर सर्विस में ड्रोन के इस्तेमाल की टेस्टिंग हुई, जो सफल रही। मंगलवार को एम्स अस्पताल में कम्युनिटी हेल्थ सेंटर तक दो किलो वजनी ब्लड सैंपल्स पहुंचाए गए। ड्रोन ने 120 किलोमीटर की दूरी 17 मिनट में पूरी की। सफल टेस्टिंग के बाद एम्स के डायरेक्टर आशुतोष विश्वास ने कहा कि हम चाहते हैं कि मेडिकल और हेल्थ केयर सर्विस में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो। उदयपुर शहर की ऐतिहासिक और हेरिटेज सरकारी प्रॉपर्टी से लेकर सार्वजनिक स्थानों पर अपने संस्थान और प्रतिष्ठान के पोस्टर चिपकाने वालों पर नगर निगम ने अब कार्रवाई का मन बनाया है। शुरुआत दो को नोटिस देकर की और साथ में चेतावनी देते हुए कहा कि अब नहीं माने तो पुलिस में एफआईआर दर्ज कराई जाएगी। नगर निगम उदयपुर के आयुक्त राम प्रकाश ने कहा कि यदि किसी ने उदयपुर शहर में राजकीय या सार्वजनिक संपत्ति पर कोई बैनर, पोस्टर, अन्य स्टिकर चिपकाया तो संबंधित के खिलाफ सख्ती करते हुए पुलिस थाने में एफआईआर दर्ज कराई जाएगी।
राजस्थान में पांच साल पुराने वाहनों पर हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट लगाने के लिए एक सौ छियासी दिनों का समय शेष रह गया है। अगर अब नंबर प्लेट नहीं लगवाई तो अन्य राज्यों में जाने पर वाहन चालकों को चालान कटवाना पड़ सकता है। नंबर प्लेट लगाने के लिए वाहन मालिक अब society of Indian automobile manufacturers पर रजिस्ट्रेशन कर सकेंगे। पुराने वाहनों पर नंबर प्लेट लगाने के लिए परिवहन विभाग ने इस सोसाइटी को अधिकृत किया है और वहीं वाहनों पर लगने वाली नंबर प्लेट की मियाद में भी विभाग ने बढ़ोतरी की है। पहले मियाद 31 मार्च 2024 तक रखी गई थी और अब इस तारीख को बढ़ाकर 30 जून 2024 तक कर दिया गया है। पुराने वाहनों को नंबर प्लेट के लिए अलग अलग तारीख तय कर रखी है और उसी मियाद में नंबर प्लेट लगाना अनिवार्य होगा। यह निर्णय हाल ही में परिवहन आयुक्त डॉक्टर मनीष अरोड़ा की अध्यक्षता में हुई बैठक में लिया गया था। आगामी लोकसभा चुनाव से पहले ऑनलाइन चंदा जुटाने में लगी congress को राजस्थान में सबसे बड़ी राशि मिली है। अब तक देश भर में 515 लोगों ने एक लाख से अधिक का चंदा दिया है और इसमें राजस्थान से सबसे अधिक एक सौ इक्यासी लोग हैं जो देश भर में एक लाख से अधिक का चंदा देने वालों का 35 प्रतिशत हिस्सा है। congress कोषाध्यक्ष अजय माकन ने सोशल मीडिया पर यह जानकारी दी। इसमें बताया कि पार्टी को अब तक 16 करोड़ का चंदा मिला है और इनमें सबसे अधिक भूमिका राष्ट्रीय महासचिव सचिन पायलट की रही है, जिन्होंने एक साथ 12 जनवरी को 138 लोगों से एक लाख अड़तीस हजार रुपए की राशि प्रत्येक से दान करवाई। गोविंद गुरु ट्राइबल यूनिवर्सिटी बांसवाड़ा की ढिलाई का खामियाजा छात्रों के साथ ही बीएड कॉलेज भी उठा रहे हैं। विश्वविद्यालय ने जोधपुर जिले के इकसठ बीएड कॉलेजों को करीब 18 करोड़ 16 लाख रुपए की फीस का इंतजार कायम है और वहीं पीटी के बाद में प्रवेश नहीं पाने पर छात्रों को भी लाखों रुपए के फीस का रिफंड नहीं मिला है। जीजीटीयू कॉलेजों और छात्रों को कोई जवाब तक नहीं दे रहा और इधर कॉलेजों का आरोप है कि विश्वविद्यालय एफडीआर के ब्याज की राशि कमाने के चक्कर में फीस राशि लौटाने में देरी कर रहा है। कॉलेज संचालकों का कहना है कि वर्ष 2022 में जोधपुर यूनिवर्सिटी द्वारा पीटीई परीक्षा का आयोजन किया गया था और उस समय भी यूनिवर्सिटी द्वारा पिचहत्तर फीसदी से ज्यादा स्टूडेंट्स की फीस कॉलेजों को जमा करवा दी गई थी। थी। देश की जनसंख्या के जेंडर अनुपात में भले ही लड़कियां कम बताई गई हैं, लेकिन सरकारी स्कूलों में ये लड़कों से ज्यादा है। शिक्षा विभाग ही सरकारी जाति आधार पर स्टूडेंट्स के आंकड़े रखता है। राजस्थान शिक्षा विभाग के कुल तीन हजार छह सौ चौवालीस सरकारी स्कूलों में चार लाख नौ हजार आठ सौ अट्ठासी बच्चे अध्ययनरत हैं। सात हजार पाँच सौ सत्रह एसबीसी यानी स्पेशल बैकवर्ड क्लास और पच्चीस हजार सात सौ चौरासी बच्चे एसटी के अध्ययनरत हैं। और वहीं जनरल क्लास की बात करें तो अट्ठावन हजार नवासी बच्चे पर शिक्षा ले रहे हैं। जनसंख्या में भले ही लड़के ज्यादा हों, लेकिन बात सरकारी स्कूलों की जाए तो बेटियां यहां ज्यादा पढ़ रही हैं, यानी लोग अपनी बेटियों को सरकारी में ज्यादा पढ़ा रहे हैं। दो लाख उन्नीस हजार चार सौ पैंतीस लड़कियां शिक्षा ले रही हैं और वहीं यहां कुल पांच ट्रांसजेंडर बच्चे भी अध्ययनरत हैं।
अयोध्या में ram mandir के भव्य निर्माण के बाद भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा भी विधि विधान से हो चुकी है। रामलला के दर्शन के लिए श्रद्धालुओं को जाने का सिलसिला शुरू हो गया है। ट्रेन और फ्लाइटों में जगह नहीं मिल रही है और जल्द ही भरतपुर समेत प्रदेश के सात संभागों से रोडवेज बसें अयोध्या जाएंगी। इसके लिए रोडवेज अफसरों ने रूट मैप तैयार कर लिया है और उसके लिए परमिट लिए जाने की कवायद भी शुरू हो चुकी है। सब कुछ ठीक रहा तो अगले माह से बस सेवा भी सुचारू रूप से चलने लगेगी। जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री bhajanlalsharma ने गत दिनों प्रदेश के सभी संभागों से अयोध्या के लिए सीधी रोडवेज बस चलाने की घोषणा की थी। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ।